इस वीडियो में हम लोग बात करते हैं EIGRP stub configuration के बारे में बात करेंगे। और मैंने प्रीवियस टोपोलॉजी इसलिए लिया है क्योंकि इस टोपोलॉजी पे आप बहुत सारी लैब कंप्लीट कर चुके हैं, तो आपके लिए इजी होगा अगर आप मेरे साथ ही parallelly one by one lab करते हुए चल रहे हैं। तो मैं स्टार्ट करता हूँ। फर्स्ट ऑफ ऑल मैं आर वन राउटर की अगर टोपोलॉजी टेक चेक करूँगा तो उस पर आर वन राउटर पे एक सक्सेसर प्रेजेंट होगा 192.168.10.0 तक जाने के लिए, और दूसरा राउटर में फिजिबल कंडीशन मैच नहीं हो रही इसलिए सिंगल सक्सेसर होगा, दूसरा फिजिबल सक्सेसर प्रेजेंट नहीं होगा। बट अभी हम लोग EIGRP stub router की बात करेंगे तो उसके लिए हम लोग ये चेक करने वाले हैं कि आर वन का अगर सक्सेसर डाउन हो जाता है इस नेटवर्क तक जाने के लिए 192.168.10.0 नेटवर्क तक जाने के लिए अगर सक्सेसर वाला जो पाथ है ये पाथ डाउन हो जाता है तो एट that time R one क्या करेगा, आर वन एक मल्टी कॉस्ट करता है, राइट। आर वन मल्टी कॉस्ट करेगा, जितने भी इसके नेबर राउटर्स होंगे सभी नेबर राउटर पे एक मल्टी कॉस्ट क्वेरी पैकेट भेजेगा। और इसलिए क्वेरी पैकेट भेजता है कि नेबर राउटर के पास अगर डेस्टिनेशन नेटवर्क तक जाने के लिए कोई पॉसिबल पाथ है तो नेबर राउटर से आर वन राउटर के पास अपडेट आ जाएगा, राइट। इन सभी चीज़ों की वजह से आर वन मल्टी कॉस्ट करेगा एक क्वेरी पैकेट, राइट। तो अब मल्टी कॉस्ट आर वन करेगा, हम चाह रहे हैं कि जो मल्टी कॉस्टिंग हो रही ना, क्वेरी पैकेट की जो मल्टी कॉस्टिंग हो रही उसको सप्रेस किया जाए, ठीक है, उस मल्टी कॉस्टिंग को रोक दिया जाए, बट मल्टी कॉस्टिंग को ऐसे पॉइंट्स पे रोका जाए, इस तरीके के नेबर के साथ रोका जाए जिन नेबर के पास से हमारा जो रिप्लाई है वो निगेटिव ही आना है, राइट। पॉजिटिव रिप्लाई नहीं आना है तो फिर क्वेरी का जो मल्टी कॉस्ट है, क्वेरी पैकेट जो है वो उन नेबर्स को क्यों भेजा जाए। तो अगर एक टोपोलॉजी आप बनाते हो, हब एंड स्पोक टोपोलॉजी, मैंने थ्योरी वाले पार्ट में बताया हुआ था कि अगर आप हब एंड स्पोक टोपोलॉजी बनाएंगे तो हब राउटर आपका एचओ हो गया, हेड ऑफिस का राउटर हो गया, और स्पोक राउटर्स मीन्स आपके मल्टीपल ब्रांच ऑफिसेस हो गए। अगर आप ब्रांच ऑफिस की बात करें तो सपोज मैंने यहाँ पे आपको समझाने के लिए एक आर एट को एज ए ब्रांच ऑफिस लगा रखा है, राइट। और आप ये मान के चल रहे हैं कि आपके पास जो आर वन है ये आपका एक हब राउटर है और आर एट एक स्पोक राउटर है, राइट। आप ब्रांच ऑफिस का राउटर आर एट बोल सकते हैं और आर वन को एक हेड ऑफिस का राउटर बोल सकते हैं, राइट। आप सोचिए ब्रांच ऑफिस का जो राउटर है, अगर आर वन सक्सेसर डाउन होता है तो सक्सेसर डाउन होने के बाद इस नेटवर्क तक जाने के लिए 192.168.10.0 नेटवर्क तक जाने के लिए अगर सक्सेसर डाउन होगा तो आर वन एक मल्टी कॉस्ट करेगा। अगर आर वन आर टू या आर सिक्स तक मल्टी कॉस्ट पैकेट आर वन का जाता है तो, तो एक पॉसिबिलिटीज़ है कि इनसे हमें पॉजिटिव रिप्लाई मिल सकता है। बट आर वन का अगर मल्टीपल ब्रांचेज हैं, इसी तरीके से आर एट की तरह मल्टीपल ब्रांचेज हैं, मल्टीपल ब्रांच ऑफिसेज हैं, तो उससे जो रिप्लाई आएगा, उससे रिप्लाई इस नेटवर्क तक जाने के लिए तो क्या होगा, ऑलवेज भी निगेटिव होगा, क्योंकि इस आर एट के पास या इस तरीके से जितने भी ब्रांच ऑफिसेज होंगे किसी के पास भी one nine two one six eight ten dot zero network तक जाने के लिए पाथ प्रेजेंट नहीं होगा। ओके, अगर आप हब एंड स्पोक टोपोलॉजी की बात करेंगे, मीन्स ब्रांच ऑफिस के आगे कोई भी नेटवर्क नहीं होगा। ओके, तो अब इस बात को समझने की जरूरत है कि आर वन, अभी मैं यहाँ पे मैंने तो एक, एक ब्रांच ऑफिस सिंगल कनेक्ट कर रखा, राइट। अगर आप कॉर्पोरेट लेवल की बात करेंगे, हो सकता है कि टेन थाउजेंड ब्रांचेज हों, दस हज़ार, बीस हज़ार या पचास हज़ार, फिफ्टी थाउजेंड ब्रांचेज हैं, तो उस कंडीशन में जो हब राउटर है वो जब मल्टी कॉस्ट करेगा तो वो किसी भी ब्रांच ऑफिस वाले राउटर को मल्टी कॉस्ट में क्वेरी फॉरवर्ड नहीं करेगा। वो तभी क्वेरी फॉरवर्ड नहीं करेगा अगर मैं आर एट राउटर को E I G R P stub create कर देता हूँ। मीन्स आर एट राउटर जो है इस पे मैं E I G R P stub की कॉन्फ़िगरेशन करता हूँ। जैसे मैं आर एट राउटर को E I G R P stub configure करूंगा, आर एट राउटर एक हेलो भेज रहा है जो एवरी फाइव सेकेंड हेलो अपडेट कर रहा है सामने वाले राउटर पे। तो आर एट जो अपडेट भेजेगा, हेलो पैकेट भेजेगा, उसमें अपनी स्टब इंफॉर्मेशन को अटैच करके भेज देगा हब राउटर के पास, जो भी एच ओ का राउटर हेड ऑफिस का उसके पास, राइट। तो हेड ऑफिस के राउटर को पता चल जाएगा कि जो मेरा ब्रांच एट राउटर है वो राउटर स्टब राउटर बन चुका है। तो कभी भी जो आपका एच ओ वाला राउटर है, हेड ऑफिस का जो राउटर है, वो कभी भी ब्रांच ऑफिस के राउटर्स पे जितने भी स्टब राउटर कॉन्फ़िगर है उस किसी भी राउटर पे क्वेरी पैकेट नहीं भेजेगा। जब भी भेजेगा तो अपडेट भेजेगा, क्वेरी नहीं भेजेगा। तो मैं आपको लैब के अंदर ये चीज़ बताने वाला हूँ कि सपोज ये सक्सेसर डाउन हो जाता है तो आर वन क्या करे, मल्टी कॉस्ट करेगा, राइट। बट आर वन आर एट के लिए मल्टी कॉस्ट नहीं करेगा क्योंकि आर एट राउटर जो है ये क्या बना होगा, E I G R P stub. मैं आपको पैकेट में ये भी चेक कराने वाला हूं कि आर एट से जो हेलो आर वन के पास आ रहा है वो जो हेलो है उस हेलो में इसके स्टब इंफॉर्मेशन अटैच होगी, और अगर हब राउटर से जो हेलो जा रहा है उसमें कोई भी स्टब इंफॉर्मेशन अटैच नहीं मिलेगी, क्योंकि हब राउटर तो आपका स्टब नहीं बना हुआ है ना, जो स्टब बना है उसी से तो हेलो की इंफॉर्मेशन आर वन के पास आएगी, राइट। इस तरीके से मैं आपको कैप्चरिंग करके दिखाता हूं। मैंने अभी आर एट पे भी E I G R P configuration कर रखी कंप्लीटली, तो मैं आर एट राउटर पे फर्स्ट ऑफ ऑल मैं आर वन राउटर पे चलता हूँ और सक्सेसर आपको चेक करा के और सक्सेसर लिंक को मैं डाउन करता हूँ। ओके, मैंने कैप्चरिंग जो कर रखी जीरो बाई थ्री की कैप्चरिंग किया हुआ है, कैप्चर लगा लिया। ये देखिए आप zero by three and zero by zero, zero by zero भी है एंड जीरो बाई थ्री दोनों पे ही मैंने पैकेट कैप्चर लिया हुआ है। मीन्स जीरो बाई जो जीरो है इस पे सो मल्टी कॉस्ट ये आर टू को भेजेगा, राइट। बट इथरनेट जीरो बाई जीरो से जीरो बाई थ्री से आर एट के पास कोई भी मल्टी कॉस्ट क्वेरी पैकेट नहीं आएगा, बिकॉज आर एट को हम लोग EIGRP stub router बनाने वाले हैं। ओके, तो मैं ओपन कर लेता हूँ आर वन की कॉन्फ़िगरेशन। ओके, मैं आर वन की कॉन्फ़िगरेशन ओपन करता हूँ, ठीक है। So I P A I G R P topology, topology की अगर बात करें तो 192.168 नेटवर्क तक जाने के लिए आपके पास 10.10.4.2 का पाथ है। ये प्रीवियस टोपोलॉजी है, इसलिए आपके लिए इजी होगा सारी चीज़ें समझना, राइट। तो अगर ये सक्सेसर डाउन हो जाता है, जो भी बेस्ट पाथ है, बेस्ट पाथ अगर आपको मैं चेक कराऊं तो सो आई पी राउट करेंगे, आपको बेस्ट पाथ की इंफॉर्मेशन मिल जाएगी। तो 192.16 तक जाने के लिए आपको वाया 4.2 बेस्ट पाथ है, राइट। तो इस वजह से अभी जो सक्सेसर है वो सिंगल सक्सेसर प्रेजेंट है। अगर मैं इस सक्सेसर को डाउन करूंगा तो डाउन करने से क्या होगा, देखिए आर वन के पास जो अपडेट आ रहा है वो दो जगह से आ रहा है। मैं आपको चेक कराता हूँ, so I P I G R P topology और लिंक की आप टेबल ओपन कर लीजिए। तो आप देखिए आर वन के पास जो अपडेट आ रहा है वो 1.2, 4.2, 6.2 एंड 1.2 3 जगह से आ रहा है। मैं आपको चेक कराता हूँ 1.2, 6.2 एंड 4.2। ओके, बट इसमें सक्सेसर क्या बना हुआ है, केवल और केवल सिंगल सक्सेसर बना हुआ है। सक्सेसर केवल और केवल सिंगल है। अब ये देखिए 4.2 ही है। तो अभी इसके पास देखिए पाथ तो मल्टीपल है और लिंक टेबल मैंने ओपन की हुई है, तो इसमें दिखा रहा है कि इथरनेट 0 बाई 0, 0 बाई 2 और 0 बाई 1 के थ्रू, सभी के थ्रू आ रहा है। तो ये क्वेरी करेगा, मीन्स अगर इसके पास सक्सेसर के अलावा फिजिबल सक्सेसर प्रेजेंट नहीं है तो ये क्या करेगा, क्वेरी करेगा। ओके, तो मैं आर वन राउटर पे सक्सेसर वाला जो इंटरफेस है उस इंटरफेस को डाउन कर देता हूँ, राइट। और मैंने ऑलरेडी इधर कैप्चरिंग लगा रखी थी, राइट। तो उसके लिए मैं क्या करता हूँ, सबसे पहले मुझे आर एट राउटर को क्या बनाना पड़ेगा, इसको स्टब बनाना पड़ेगा ना। ओके, मैं आर एट राउटर को कॉन्फ़िगरेशन में जाके मैं router E I G R P hundred E I G R P stub, simple configuration करनी थी, राइट। आपका नेबरशिप रीसेट हुआ, ओके।
अभी आप देखिए मैंने इस राउटर को स्टब राउटर बना दिया है और स्टब राउटर बनाते ही मैं आर वन राउटर के इंटरफेस, जो सक्सेसर इंटरफेस है ज़ीरो बाई ज़ीरो, देखिए मैंने आपको स्टब बनाया तो मैं आपको ये भी चेक करा सकता हूँ कि मैंने आर एट को अगर स्टब बनाया है तो आर एट ने जो अब हेलो सेंड किया होगा उसमें इसने अपने स्टब की इंफॉर्मेशन को अटैच किया होगा। अभी पैकेट कैप्चरिंग में है तो मैं ज़ीरो बाई थ्री का पैकेट ओपन करता हूँ, हेलो चेक कराता हूँ आपको कि टू से जो हेलो आ रहा है, राइट, उस हेलो के अंदर जो आपका स्टब इंफॉर्मेशन है वो आपको अटैच मिलेगी। मैं टू से हेलो की इंफॉर्मेशन ओपन कर लेता हूँ, आप देखिए ध्यान से, राइट, और इसमें देखिए ये इंफॉर्मेशन आ रही पियर स्टब इंफॉर्मेशन, राइट। अगर मैं वन से टू की, मतलब आर वन से जो हेलो जा रहा है उसमें उसकी इंफॉर्मेशन आपको चेक कराऊंगा तो उसमें कहीं भी स्टब इंफॉर्मेशन अटैच नहीं मिलेगी। इसीलिए मैं आपसे ये बोल रहा था कि बेसिकली जब कोई भी राउटर स्टब राउटर बन जाएगा तो स्टब राउटर बनने के बाद हब को इस बात की इंफॉर्मेशन कैसे मिलेगी, तो हेलो के साथ में स्टब की इंफॉर्मेशन अटैच होगी जिसके थ्रू हब तक पता चल जाएगा कि किस राउटर पे को स्टब राउटर क्रिएट किया गया। ओके, तो मैं इस चीज़ को यहीं पे कंप्लीट करता हूं और कंप्लीट करने के बाद मैं आपको दिखाता हूं कि अगर ये हो गया डन, तो मैं इसको मिनिमाइज कर लेता हूं। देखिए अब हो क्या रहा है, हो ये रहा है कि मैं सक्सेसर वाले पाथ को अगर डाउन कर देता हूं तो आर वन राउटर एक मल्टी कॉस्ट क्वेरी करेगा जो आर टू पे भी जाएगी और आर एट पे भी आनी चाहिए, बट ये बना दिया आपने स्टब, इसलिए आर एट पे क्वेरी नहीं आएगा, अपडेट आएगा, राइट। तो मैं आपको चेक कराता हूं आर वन राउटर का इथरनेट ज़ीरो बाई वन जो पोर्ट है जो कि सक्सेसर था उसे मैं डाउन कर देता हूं। आर वन राउटर का मैं इंटरफेस इथरनेट ज़ीरो बाई वन इस पाथ को मैं कर देता हूं शट डाउन। जैसे ही मैं शट डाउन करूंगा तो क्या करेगा, आर वन क्वेरी करेगा, मल्टी कॉस्ट क्वेरी भेजेगा। तो मैंने इथरनेट ज़ीरो बाई ज़ीरो पे कैप्चरिंग लगा रखी थी तो ज़ीरो बाई ज़ीरो को मैं ओपन कर लेता हूँ। देखिए मैंने इथरनेट ज़ीरो बाई ज़ीरो पे कैप्चरिंग कर रखी है और मैं आपको चेक कराता हूँ कि इधर आपका जो क्वेरी पैकेट है, मैं आपको क्वेरी पैकेट की इंफॉर्मेशन चेक कराता हूँ इथरनेट ज़ीरो बाई ज़ीरो पे।
ये देखिए मैं आपको बताता हूं कि इधर देखिए इसने एक क्वेरी भेजा हुआ है, राइट। बट R1 ने जो क्वेरी भेजा मल्टी कॉस्ट गया है ten dot ten dot one dot one का, राइट। बट ये क्वेरी मैं आपको क्वेरी पैकेट चेक कराना चाह रहा हूं, तो ये क्वेरी पैकेट आपको R1 ने ईथरनेट जीरो बाई थ्री से R8 पे नहीं पहुंचा होगा, राइट। मीन्स R1 R8 को क्वेरी नहीं भेजेगा, क्योंकि इधर ये हो रहा है कि जितने भी stub EIGRP router हैं उन सभी राउटर के लिए हब राउटर ने क्वेरी को सप्रेस कर दिया, राइट। तो मैं चेक कर लेता हूँ ईथरनेट जीरो बाई थ्री पे मैं आपको चेक करवाता हूँ, ओके। देखिए ईथरनेट जीरो बाई थ्री की अगर हम लोग बात करें तो इधर कहीं भी आपका जो क्वेरी है वो नहीं आएगा, राइट। तो आप ध्यान से देखिए टू से तो क्वेरी जा रहा है, आपको अगर ये पैकेट दिख रहा है तो आपको लग रहा होगा कि क्वेरी तो जा रहा है, बट टू मतलब स्टब क्वेरी कर सकता है, बट हब से स्टब के पास कोई भी क्वेरी रिसीव नहीं होगी। अब देखिए ये यूनिकॉस्ट, ये जो भी हेलो भेज रहा है, ये जो भी अपडेट कर रहा है, ये देखिए वन अपडेट कर रहा है, राइट, वन अपडेट कर रहा है, किसके पास अपडेट आएगा आर एट के बाद, लेकिन वन क्वेरी नहीं करेगा, राइट। तो इस तरीके से मैं आपको यही बताना चाह रहा था, बेसिकली जो रीज़न था वो ये है कि आपको इन दोनों पैकेट्स को कैप्चर कर लेना है कि एक तरफ आप ये देखोगे जो राउटर्स स्टब राउटर नहीं बने हैं उन नेबर राउटर्स पे हब राउटर क्वेरी सेंड करेगा, मल्टीकॉस्ट करेगा, बट जो राउटर EIGRP stub आपने बना रखे हैं, स्टब राउटर बना रखे हैं, उनके लिए कोई भी क्वेरी सेंड नहीं करेगा। उस सभी राउटर्स के लिए, स्टब राउटर्स के लिए क्वेरीज को सप्रेस कर दिया जाएगा, ओके। तो स्टब राउटर बनाने के पीछे क्या रीजन है ये बात आपको अच्छे से समझ में आ गई होगी। अब अगर आपको कम्युनिकेशन कराना है, सपोज मैं ये मान के चलता हूं कि ये मेरा एक ब्रांच राउटर है, तो ब्रांच राउटर में नीचे लैन नेटवर्क भी तो होगा भाई, ब्रांच राउटर है, इसके यहाँ पर लैन नेटवर्क होगा। तो अगर इस लैन नेटवर्क को आप इस नेटवर्क के साथ कम्युनिकेट कराना चाह रहे हो तो आपको फिर ट्रांसलेशन करना पड़ेगा, नेटिंग। नेटिंग के अलावा आपके पास कोई दूसरा ऑप्शन नहीं है जिसकी हेल्प से आप इस नेटवर्क के साथ कम्युनिकेट कर पाओ। अगर ब्रांच में, क्योंकि ये स्टब राउटर है, राइट, स्टब राउटर है, तो स्टब राउटर में एक रूल होता है कि वो नेबर की इंफॉर्मेशन अपडेट नहीं करेगा, ठीक, नेबर राउटर की इंफॉर्मेशन अपडेट नहीं करेगा। मतलब R1 से R8 को अगर आपने स्टब बना दिया है तो R8 पे जो लूपबैक या लैन बेस्ड नेटवर्क रनिंग में होंगे उनकी इंफॉर्मेशन R1 पे अपडेट नहीं होगी।
इसलिए हमेशा जो स्टब राउटर बनाते हैं वो स्पोक राउटर को बनाते हैं, एंड राउटर को बनाते हैं, जिसके आगे कोई कॉन्फ़िगरेशन नहीं है। और अगर आप ये लोकल एरिया नेटवर्क जो भी आप ब्रांच का है वो कनेक्ट करना चाहते हो तो विद हेल्प ऑफ नेट आप कम्युनिकेशन कर सकते हो। Okay, thank you so much, thanks for watching this video. Next video में हम लोग बात करेंगे Route Filtering की, और Route Filtering में बात करेंगे ACL, prefix list and route map की। Okay, thank you so much, thanks for watching this video.